Hello disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास में हम बात करेंगे Types of fractions की। हमने अपनी पिछली क्लास में देखा था कि Fraction क्या होता है, हमने उसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया Fraction की डेफिनेशन को, और Fraction numbers कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं, वो कहाँ से आते हैं, ये मैंने आपको बहुत ही डिटेल में समझाया। तो आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक मैं वीडियो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं और आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। इस क्लास में हम बात करेंगे Types of fractions की। तो यहाँ पर कई सारे मैंने टाइप्स लिखे हैं, बट बेसिकली यहाँ पर तीन तरह के ही fractions होते हैं। ये जो लिखे हुए हैं ये तीन, यही तीन तरह के बेसिकली fractions होते हैं। Proper fraction होता है, इम्प्रॉपर और मिक्स। ये जो चार अलग से मैंने लिखे हैं, यूनिट, लाइक, अनलाइक और Equavalent fractions, ये एक्चुअल में इन्हीं के सब टाइप्स होते हैं। ठीक है, ये टाइप्स नहीं है, ये सब टाइप हैं, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूंगा। आपको बेसिकली ये तीन ही टाइप्स के पढ़ने हैं, इनको भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, आप ये भी देख लीजिएगा कौन से होते हैं, क्या होते हैं, हो सकता है आपके क्लास में पूछ लिया जाए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Proper fraction की। तो अगर हम Proper fraction की डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन मैंने यहाँ पर नहीं लिखी है, बट फिर भी मैं आपको बोल देता हूँ, अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। तो Proper fraction की डेफिनेशन है, proper fractions are those fractions in which numerator is less than the denominator. बहुत ही आसान है, proper fractions are those fractions in which numerator is less than the denominator. अब आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर क्या होते थे। ठीक है, तो चलिए मैं आपको इसका एग्जाम्पल दे देता हूँ कि Proper fraction के एग्जाम्पल्स क्या हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम लिख लेते हैं जैसे कि one by three, two by five, nine by fourteen. ये जो इस तरह के fractions होते हैं ये Proper fractions होते हैं। अब Proper fraction में हमने डेफिनेशन में क्या बताया था कि वो fractions जिनके न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटे होंगे। तो देखिए न्यूमरेटर यहाँ पर वन है, डिनोमिनेटर थ्री है, तो कौन बड़ा है? डिनोमिनेटर बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है। तो इस तरह के fractions Proper fractions होते हैं। अब अगर हम Improper fraction की बात करें तो Improper fraction Proper fraction के जस्ट ऑपोजिट है। मतलब यहाँ पर न्यूमरेटर छोटा था, डिनोमिनेटर बड़ा था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा और न्यूमरेटर छोटा हो जाएगा। मतलब कि इस तरह से लिख सकते हैं नाइन बाई थ्री, ठीक है, seven by two, fourteen by three etcetera. इस तरह के जो fractions होंगे वो हमारे पास कौन से होंगे, Improper fraction होंगे। अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होगी, Improper fractions are those fractions in which the numerator is greater than the denominator.
और यहाँ पर एक बात और नोटिस करने वाली है, और इसकी डेफिनेशन में एक चीज़ और ऐड कर लीजिए, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ definition. Improper fractions are those fractions in which numerator is greater than और equal to the denominator is called improper fraction. ठीक है, यहाँ पर न्यूमरेटर बड़ा होगा, ठीक, डिनोमिनेटर से, और साथ ही साथ न्यूमरेटर इक्वल भी हो सकता है। ठीक है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर के इक्वल भी हो सकता है। लेट्स से फोर बाई फोर, देखिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों ही क्या हैं, इक्वल हैं, तो ये Fraction भी क्या कहलाएगा, Improper fraction कहलाएगा। ये आपको याद रखना है। ठीक, अब बात करते हैं Mixed fraction की। तो Mixed fraction की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन होगी mixed fractions are combination of a natural number and a proper fraction. ठीक, ये नेचुरल नंबर और Proper fraction का कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए इसको Mixed fraction बोलते हैं। अब इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल इसके कुछ इस तरह से होते हैं, ये इस तरह से लिखा होता है। अब देखिए यहाँ पर वन जो है वो एक नेचुरल नंबर है और वन बाई फोर क्या है, ये एक Proper fraction है। तो ये दोनों साथ में लिखे हैं, इस वजह से इसको हम Mixed fraction बोलते हैं। और एग्जाम्पल की बात करें तो थ्री टू बाई सेवन, एक दो और लिख देते हैं fourteen one by three etcetera. ठीक है, तो ये जितने भी हैं हमारे पास वो सब के सब Mixed fraction कहलाते हैं। आई होप आपको ये तीनों fractions समझ में आए होंगे। चलिए इनकी भी बात कर लेते हैं हम लोग, Unit fraction क्या होते हैं जल्दी से। तो Unit fractions वो fractions होते हैं जिनके न्यूमरेटर में वन होता है। देखिए one by two, one by three, ठीक, वन बाई फोर्टीन, कुछ भी लिख दीजिए, ठीक है, वन बाई नाइन एट्सेट्रा। तो ऐसे fractions जो भी होते हैं वो कौन से होते हैं, Unit fractions होते हैं। अब देखिए ये कोई अलग से टाइप नहीं है। अब अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर क्या है, ये सारे के सारे Proper fraction हैं। हमने बताया भी था आपको स्टार्टिंग में कि ये जो यहाँ से चार फोर के बाद जो भी fractions हैं ये इन्हीं में से सब टाइप हैं। ठीक है, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा कि ये सब टाइप्स नहीं है, ये इनमें ये सब टाइप्स हैं। आपको बेसिकली ये तीन ही fractions पढ़ने हैं, यही तीन टाइप के fractions होते हैं। अब बात करते हैं Like fractions की। तो Like fractions वो fractions होते हैं जिनमें डिनोमिनेटर सेम होता है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, Like fractions वो fractions होते हैं जिनमें डिनोमिनेटर सेम होता है। For example two by eleven, three by eleven, five by eleven, twelve by eleven etcetera. ठीक, अब देखिए यहाँ पर अगर आप नोटिस कीजिए तो तीनों में ही जो डिनोमिनेटर हैं वो सेम है। तो ऐसे fractions जिनमें डिनोमिनेटर सेम होता है वो हमारे पास Like fractions कहलाते हैं। ये सारे के सारे Like fractions कहलाएंगे। अब बात करते हैं अगर Unlike fraction की, तो Unlike fraction इसके ऑपोजिट हो जाएगा। ऑपोजिट मतलब जिसके डिनोमिनेटर सेम ना हो वो क्या हो जाएंगे, Unlike fractions हो जाएंगे। जैसे कि हम टू बाई सेवन लिख देते हैं, थ्री बाई फाइव हो जाएगा, एट बाई सेवनटीन एट्सेट्रा। ये सब क्या हैं, Unlike fractions हो गए, जिनके डिनोमिनेटर सेम ना हो वो Unlike fractions हो जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम Equavalent fraction की। तो Equavalent fractions kya hote hai? Equavalent fractions एक्चुअल में हमें बनाने पड़ते हैं। कोई भी आप एक Fraction ले लीजिए और उसको आप नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड, मतलब न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर दीजिए और सेम चीज़ डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो जो मिलेगा हमें वो उसके इक्वावेलेंट होगा। लेट्स से अगर हमारे पास एक Fraction है वन बाई टू, अब वन बाई टू एक Fraction है, Fraction है, अगर हमें इसके इक्वावेलेंट लिखना है तो हम क्या करेंगे, ये वन बाई टू में हम क्या कर देंगे, सबसे पहले लेट से टू मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ही टू मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको क्या मिलेगा हमें, देखिए टू वन इज़ टू और टू टू ज़ार फोर, तो वन अपॉन टू इक्वावेलेंट है टू बाई फोर के। इस तरी तरह से अगर थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री बाई सिक्स मिल जाएगा, फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर बाई एट मिल जाएगा। तो ये सब के सब वन बाई टू के, ये three by six, four by six, five by ten और आगे जितने भी सिक्स बाई ट्वेल्व, ये सब जितने भी Fractions हमें मिलेंगे वो सब के सब वन बाई टू के इक्वावेलेंट ही होंगे। इक्वावेलेंट का मतलब क्या होगा, ये सब के सब इसके बराबर ही आएंगे, ठीक है, ये बराबर ही होंगे। जब इसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो हमेशा इसका आंसर वन बाई टू ही आएगा। तो इसको बोलते हैं Equavalent fractions. तो आई होप आपको Types of fractions समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning, keep smiling. Till then good bye.